नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हरियाणा राज्य की भाषा, साहित्य, संगीत, लोककला, लोकनाट्य, लोकगीत, फिल्में और सामाजिक जीवन से संबंधित बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न, और यह आगामी HSSC की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भी हैं। शुरू करते हैं। भाषा के प्रोत्साहन हेतु किस भाषा को राज्य की द्वितीय भाषा घोषित किया गया है? पंजाबी। समुंदर का सागर किसकी रचना है? अशोक भाटिया। हरियाणवी बोली के एक अति प्रसिद्ध क्लासिकल गायक बाजे भगत का जन्म कहाँ हुआ? सिसाना गांव। किसने अपनी पुस्तक किताब उल हिंद में कैथल को कवितल संदर्भित किया है? अलबरूनी। छलकड़े किस अंग में धारण करने वाला आभूषण है? पैरों का। हरियाणा में विवाह में पंचायती रुपया किसे दिया जाता है? गांव के सम्मानित वृद्ध को। हरियाणवी नाटक साझा सीर किसकी रचना है? रामफल चहल। संस्कृत ग्रंथ श्री भगत फूल सिंह चरित्रम के लेखक कौन हैं? पंडित विद्यानिधि। कोरवी किस बोली का प्रारूप मानी जाती है? खड़ी बोली। हरियाणा में रोटी का मुड़ जाना किस बात का सूचक है? मेहमान घर आने का। हरियाणवी मुहावरा चिलम भरना का क्या अर्थ है? खुशामद करना। बुजनी आभूषण धारण किया जाता है कानों में। कवि तुलसीदास शर्मा दिनेश किस जिले से संबंध हैं? भिवानी से। पंडित नेकी राम शर्मा का जन्म किस जिले में हुआ था? रोहतक में। संदेश साप्ताहिक पत्रिका की शुरुआत किसने की? पंडित नेकी राम शर्मा ने। किस स्थान से प्राप्त अभिलेखों में संगीत के सात स्वरों का उल्लेख है? अग्रोहा। हरियाणा तिलक साप्ताहिक पत्रिका के संपादक कौन थे? श्री राम शर्मा। पैरों में पहने जाने वाले आभूषण किस धातु से बनते हैं? चांदी। हरियाणा साहित्य अकादमी की मुख्य पत्रिका कौन सी है? हरिगंधा। मानव जाति के जनक माने जाने वाले वैवस्वत मनु को अवंती सुंदरी कथा नामक ग्रंथ में किस स्थान का निवासी माना गया है? स्थानेश्वर।
स्थानेश्वर। दूसरे की थाली में घी घना लागे से लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? दूसरे का जीवन सुखदाई लगना। हरियाणा के गांवों में सांझी किसके निमित्त बनाई जाती है? बालिकाओं के मंगल कामना के लिए। पींग पाटड़ी का संबंध किस महीने से है? सावन। लोक गायक पंडित लक्ष्मी चंद की शैक्षणिक योग्यता क्या थी? अनपढ़ थे। गंगा की स्तुति में रचित गंगा जी तेरे खेत में गीत किसके द्वारा गाया गया था? पंडित मांगेराम। विधिवत शिक्षा न ग्रहण करने पर भी किस लोक गायक पर शोध कार्य हुए? पंडित लक्ष्मीचंद। पंडित लक्ष्मीचंद का जन्म कहाँ हुआ था? जाटी कला, सोनीपत। पंडित लक्ष्मीचंद के गुरु का क्या नाम था? मान सिंह। मांगेराम किसके शिष्य थे? पंडित लक्ष्मीचंद। हरियाणा के कालिदास और शेक्सपियर किसे कहा जाता है? पंडित लक्ष्मीचंद। सुर सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र में विशिष्ट प्रतिभा के लिए प्रदान किया जाता है? साहित्य। सुर सम्मान पुरस्कार किसके नाम पर शुरू किया गया था? सूरदास। हरियाणा का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार का क्या नाम है? सुर सम्मान। देवी शंकर प्रभाकर किस क्षेत्र से संबंधित हैं? सिनेमा। इतिहासकारों के अनुसार कौन से हिंदी कवि हरियाणा का उपहार हैं? सूरदास। पंडित रामकृष्ण व्यास किस क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति हैं? हरियाणवी संवाद। हरियाणा में सूर्य कवि के नाम से कौन जाना जाता है? पंडित लक्ष्मीचंद। मोहनजोदड़ो से प्राप्त प्रसिद्ध नृत्यरता कन्या किस धातु से बनी थी? कांस्य। गोरा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? रविंद्रनाथ टैगोर। हिंदी के प्रसिद्ध कहानीकार श्री विशंभरनाथ कौशिक का जन्म हरियाणा में कहाँ हुआ था? अंबाला छावनी। संत सूरदास ने संगीत की शिक्षा किस आचार्य से ली? श्री वल्लभाचार्य।
माटी का मोल उपन्यास के लेखक कौन हैं? जय नारायण कौशिक। लंबे बांस पर मोर पंख व रंगीन कपड़े लपेटकर भाद्रपद महीने में किए जाने वाले नृत्य का क्या नाम है? गोगा नृत्य। सिंहग्राम फरीदाबाद को किस संत कवि की जन्मभूमि माना जाता है? संत सूरदास। महम के किस कवि ने राममाला काव्य की रचना की? सैयद गुलाम हुसैन। कवि पुष्पदंत की रचनाएं किस पंथ से संबंधित हैं? जैन। बधाई पद्धति की रंगाई से तैयार ओढ़नी क्या कहलाती है? लहरिया ओढ़नी। विवाह में रेशमी ओढ़नी को क्या कहते हैं? दिमाच ओढ़नी। सूती कपड़े पर रेशमी बूंदियों वाली कढ़ाई की ओढ़नी कहलाती है गुमटी। पीले पाट का कड़ा ओढ़ना कहलाता है श्यामा। बाणभट्ट किस राजा के मित्र व राजकवि थे? हर्षवर्धन। हर्षचरित और कादम्बरी की रचना किसने की थी? बाणभट्ट। मयूर मातंग दीवार किसके दरबार के विद्वान थे? हर्षवर्धन। सूर्य शतक की रचना किसने की थी? मयूर। नागानंद और प्रियदर्शिका नाटक की रचना किसने की? हर्षवर्धन। ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली क्या थे? कवि थे। हरियाणवी रामायण की रचना किसने की? खुदा बख्श अहमद ने। किसके आधार पर पंजाब में से हरियाणा राज्य का निर्माण किया गया था? भाषा के आधार पर। कौन सा त्योहार सांपों के साथ जुड़ा हुआ है? गुग्गा नवमी। छड़ी लोक नृत्य किस अवसर पर किया जाता है? गुग्गा नवमी के अवसर पर। हरियाणवी पुरुष कड़ी आभूषण पहनते हैं पैरों में। कौन सा लोक नृत्य नाट्य रूप में अनुकार एक अभिन्न अंग है? सांग या संवाग। हरियाणा के सबसे प्रसिद्ध हिंदी हास्य कवि कौन थे? अलहर बीकानेरी। गुलाम फरीद सबरी एक प्रमुख गायक थे, कव्वाली गायक। भाषा के आधार पर पंजाब में से किन राज्यों का निर्माण किया गया था? हरियाणा और हिमाचल प्रदेश। राजा राम शास्त्री ने हरियाणवी भाषा में किस उपन्यास को लिखा था? झाड़ू फिरी। पंडित लक्ष्मीचंद पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित पुरस्कार है? साहित्य।
हर्षवर्धन की जीवनी किसने लिखी? बाणभट्ट। गुलाम कादिर कौन थे? सूफी कवि। किसने दीवान ए हाली कविता की रचना की? ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली। हरियाणवी के कई शब्द किस भाषा के शब्दों के समान हैं? फिनिश। हरियाणा का पहला राष्ट्रीय समाचार पत्र कौन सा है? हरिभूमि। साहित्य के क्षेत्र में हरियाणा के योगदान को उजागर करने के लिए 17 मार्च 2017 से किस तीन दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन किया गया था? हरियाणा साहित्य संगम। सुरेंद्र शर्मा ने किसमें महत्वपूर्ण योगदान दिया है? हरियाणवी हास्य कविता व व्यंग्यकार। हरियाणा का इतिहास किसने लिखा? पंडित श्री राम शर्मा ने। हरियाणा साहित्य अकादमी द्वारा किया गया महाकवि हरियाणा साहित्य अकादमी द्वारा दिया गया महाकवि सूर सम्मान पुरस्कार की इनामी राशि क्या है? डेढ़ लाख रुपए। पुस्तक वस्त्राभूषण और हरियाणवी लोकगीत के लेखक का क्या नाम है? डॉक्टर दीपिका रानी। रोहतक से कौन सा साप्ताहिक न्यूज़लेटर प्रकाशित होता है? हरियाणा तिलक। अमानत एक शहीद की के लेखक कौन है? कृष्ण बाचल। राजा हर्षवर्धन के दरबार में अस्थाना कवि कौन थे? बाणभट्ट। महर्षि वेदव्यास पुरस्कार किससे संबंधित है? साहित्य से। अष्टाध्यायी के लेखक कौन हैं? पाणिनि। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।